Inorganic materials की क्या क्या एप्लीकेशंस होती हैं और ये कैसे हमारे भविष्य को प्रभावित करेंगे। नमस्ते, मेरा नाम Mandeep Dalal है और इस लेक्चर में हम इन्हीं प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। ओके, तो भाई आज हमें क्या पढ़ना है बताओ भाई? Applications of Inorganic Chemistry, ठीक है। अब भाई हमको, हम आपको नहीं है थोड़ा सा एक आइडिया ये देंगे कि Inorganic Chemistry की एप्लीकेशंस क्या हैं, हल्की फुल्की, ताकि क्योंकि भाई चैप्टर फर्स्ट है ये, ठीक है, तो थोड़ा आपको इसकी सिग्निफिकेंस, इसकी इंपॉर्टेंस का आपको आइडिया हो जाए। ओके, तो बताओ भाई, बताओ क्या है इन इसकी एप्लीकेशन। तो भाई इस लेक्चर को हमने टोटल पाँच सेक्शंस में डिवाइड किया है। पहला क्या होगा आपका? Catalytic Applications. दूसरा क्या होगा आपका? Biomedical Applications. तीसरा एनर्जी एप्लीकेशंस। चौथा Applications of Inorganic Materials in food industry. और पांचवा भाई Environmental Applications of Inorganic Materials. तो पहले हम देखते हैं Catalytic Applications of Inorganic Materials, ठीक है। आप बताओ भाई, देखो जैसे कि भाई आप ये देखें, अरे भाई जैसे डीएमसी है कहाँ इस्तेमाल होता है बताओ? इंडस्ट्रियल इपॉक्साइड पॉलीमराइजेशन के अंदर। सल्फोनिक एसिड क्या होता है बताओ भाई, जो एक बहुत ही एफिशिएंट कैटालिस्ट है बहुत सारी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के अंदर। और आप जब आगे पढ़ोगे ना ऑर्गेनोमेटालिक Chemistry, क्या आगे जब आप क्या पढ़ोगे ऑर्गेनोमेटालिक Chemistry, वहां पर तो आपको पता है ही भाई, हाँ बताओ क्या होता है? अरे भाई विल्किंसन कैटालिसिस होता है, पता होगा ना आपको। अरे भाई विल्किंसन के जो क्या होता है कैटालिस्ट, या भाई Ziegler Natta catalyst, oxo process, Wacker process, hydroformylation, isn't it? और भाई वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन, वहां पर F E C O five, पता होगा ना आपको। तो भाई ऑर्गेनोमेटालिक Chemistry में आपको पता है कि इसकी बहुत ज्यादा एप्लीकेशन है इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, इजंट it? For instance यहां पर आपको भाई, वहां पर आपको इनके बाकायदा जो कैटालिटिक साइकिल होते हैं ना वो आपको वो पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। जैसे आप बताओ भाई, अरे भाई R H P P H three triphenyl phosphine और एक्सीएल, ये बताओ कहां इस्तेमाल होता है? हाइड्रोजनेशन रिएक्शन के अंदर। अरे, अरे भाई विल्किंसन हाइड्रोजनेशन पता होगा ना आपको। और बताओ कोबाल्ट टू सी ओ एट मैंने पढ़ाया भी था पिछले बैच में, क्या था बताओ ये कोबाल्ट टू सी ओ एट कहां इस्तेमाल होता है? हाइड्रोफॉर्माइलेशन।
पता होगा ना आपको भाई? अरे भाई क्या हाइड्रोफॉर्मेलिटी, हाइड्रोफॉर्माइलेशन रिएक्शन में इस्तेमाल नहीं होता क्या? और मिथेनॉल के कार्बोनाइलेशन में कौन इस्तेमाल होता है बताओ भाई? R H C O two I two होता ना इस्तेमाल? अरे बोलो भाई, ये जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ भाई मिथेनॉल का, अरे भाई सी एच थ्री, अरे भाई क्या आप C H three O H से C H three C O H नहीं बनाते क्या मिथेनॉल का कार्बोनाइलेशन? उसमें भी बताओ क्या इस्तेमाल होता है आपका ये? नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे बोलो भाई, R H C O two I two, isn't it? वो बताओ I R C O two I two, ये बताओ क्या होता है? नहीं यार ये मिथेनॉल कार्बोनाइलेशन में ये इस्तेमाल होता है, ये दोनों इस्तेमाल होते हैं क्या? हाँ दोनों इस्तेमाल होते हैं भाई, ठीक है ओके। और एक F E C O five, अरे भाई F E C O five आपको याद है? अरे भाई आयरन पेंटाकार्बोनाइल, आयरन पेंटाकार्बोनाइल ये कहाँ इस्तेमाल होता है? वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन के अंदर। आपको बताओ ना वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन के अंदर वहां पर आप बताओ क्या करते हो बताओ भाई? अरे भाई वहां पर जब आप क्या बोलते हो, वहां पर जो वाटर गैस रिएक्शन होती है उसमें बताओ क्या निकलता है? जो आप कार्बन को हीट करते हो किससे बताओ? स्टीम के साथ, तो क्या निकलती है? H two plus C O, carbon monoxide. उस कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि हार्मफुल है उसको हम किस में कन्वर्ट कर देते हैं? सी ओ टू में। और साथ में क्या निकलता है? एक मोल एच टू और भी निकलता है, पता होगा ना आपको? तो भाई आप देखो वहां पर आप एक बिल्कुल वेस्ट प्रोडक्ट को किस में कन्वर्ट कर देते हो? वहां पर आप एक बिल्कुल ही वेस्ट प्रोडक्ट को किस में कन्वर्ट कर देते हो बताओ भाई, किसमें? हम्म, अरे भाई एक कमर्शियली इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट के अंदर, जो क्या आपका डाईहाइड्रोजन, इजंट इट? और जो सीओ थी वो किसमें कन्वर्ट होगी? सीओ टू में। इसका फायदा भाई, ठीक है। बस आपने फिलहाल, अरे आपने फिलहाल जस्ट मेरे से दिमाग में, दिमाग में रखना, कुछ इनका वो नहीं है। Iron is used as catalyst in ammonia synthesis, ठीक है। Nitrogen oxide, platinum are used as catalyst in sulphuric acid manufacturing. ये भाई कुछ मैंने इंडस्ट्रियल क्या दे रखी इसकी भाई कैटालिटिक एप्लीकेशंस। बताओ फिर नेक्स्ट क्या आपका? Biomedical application. ये आपको पता भाई जो सिस्प्लेटिन होता है वो आपको पता भाई कैंसर के ट्रीटमेंट में इस्तेमाल होता है, इजंट इट? पोटेशियम परमैंगनेट आपको पता भाई, आजकल तो खैर नहीं, पहले आपको पता होगा कोई भी कोई भी इंफेक्शन हो जाए उसको क्या दिया करते हैं? लाल दवाई, पता होगा ना आपको भाई। अरे K M N O four, potassium permanganate कितना वाइडली यूज्ड एक तरह से भाई क्या होता है कंपाउंड, इजंट इट?
तो केएमएनओ4 हमको पता है भाई, ओके ठीक है। ये मतलब सबसे, ये तो इतना ज़्यादा क्या बोलते हैं भाई पॉपुलरली, तो भाई इतना ज़्यादा पॉपुलर है भाई, पॉपुलर है ये यूज़ करने में, इजंट इट। अच्छा बताओ भाई, और अरे भाई जो, जो कई जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, अरे भैया अगर पेट में एसिडिटी बढ़ जाए तो आपको पता होगा ना जो एंटासिड क्या होती हैं टैबलेट्स, उनमें क्या होते हैं, अरे भाई एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। पेट में अगर क्या बढ़ जाए भाई एसिड, एच प्लस आयन बढ़ जाए तो क्या खिला दो उसको, हाइड्रोक्साइड। तो ओ एच क्या करेंगे, एच के साथ रिएक्शन करके बना लेते हैं H two O, salt plus water. अरे पेट में अगर भाई एच प्लस आयन की कंसंट्रेशन बढ़ जाए, एसिडिटी बढ़ जाए तो क्या करते हैं बताओ, क्या बोलते हैं, क्या खाना चाहिए, इन ऑन एसिडिटी कौन, अरे बोलो भाई, जो एंटासिड टैबलेट्स होती हैं उनमें क्या होते हैं, हाइड्रोक्साइड, इजंट इट। अरे भाई और यूजुअली क्या होते हैं वो, अरे भाई ये होते हैं ना जो ये एल्कली, एल्कलाइन अर्थ मेटल होते हैं, इनके क्या होते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ऐसा कुछ भाई, ठीक। उससे बताओ क्या होता है फिर, वो हाइड्रोक्साइड ओ एच क्या करेगा, एच से रिएक्ट क्या बना लेगा, एच टू ओ, और भाई साल्ट और वाटर बनता है, इजंट इट। तो भाई जो पीएच लेवल वो क्या हो जाती है, मेंटेन होती है, और इंसान भाई इंसान फिर दोबारा से मतलब ठीक फील करता है, ओके। अब और बताओ भाई, हमको पता है पोटेशियम परमैंगनेट तो भाई प्राचीन काल से आपको पता है इस्तेमाल हो रहा है किसके अंदर, एक भाई डिसइंफेक्टेंट, एंटीसेप्टिक, पता होगा ना आपको भाई। वो बताओ आयोडीन भी क्या होता है, एक पावरफुल एंटीसेप्टिक। अरे भाई, अरे टिंचर ऑफ आयोडीन, ये बताओ, अरे भाई इनको घाव पे लगाते क्या इसको, ठीक है। और बताओ भाई ferroquinone organometallic compound used for anti malarial drug drug. और भाई C P two T I C L two ये क्या होता है, एंटी कैंसर थेरेपी में इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो भाई देखो, देखो इनकी एप्लीकेशन तो बहुत सारी है, लेकिन भाई सारे एप्लीकेशन यहाँ पर लिखने का फायदा नहीं है। मैं जस्ट आपको भाई थोड़ा आइडिया हो जाए कि भाई हाँ ये चीज़ क्या है, इंपॉर्टेंट है, हमारे लाइफ को भाई हर तरीके से क्या करती है, अफेक्ट करती है। क्योंकि भाई प्रॉपरली हम हमारा नेक्स्ट चैप्टर जो होगा ना उससे हम बाकायदा इनका जो भी थ्योरेटिकल स्टडी वो वो शुरू कर देंगे, ठीक है। हाँ अभी इस चैप्टर में सिर्फ क्या होता है बताओ भाई, ये सबसे छोटा चैप्टर है Inorganic Chemistry का, इसमें सिर्फ क्या होता है, डेफिनेशन, क्लासिफिकेशन, ताकि आपको सारा आइडिया हो जाए भाई। और क्या होता है फिर आपका, बोलो भाई एप्लीकेशंस, इजंट इट। एप्लीकेशंस आपकी भाई टॉपिक वाइज एप्लीकेशन होंगी वो आपके साथ के साथ आएँगी। जब आप पढ़ोगे भाई ऑर्गेनोमेटालिक Chemistry पढ़ोगे ना, तो वहां पर आपको ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड्स की दुनिया भर के क्या देखने को मिलेंगी, एप्लीकेशंस, और बाकायदा वो काम कैसे करती है। यहाँ पर हम सिर्फ एक क्या ले रहे हैं, ओवरव्यू, इजंट इट।
ओके, फिर बताओ नेक्स्ट, और इसकी बताओ बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन कहाँ होती है? Energy applications of Inorganic Materials, ठीक है। आप ये बताओ पहला क्या है? Hydrogen is used as combustible fuel in hydrogen based car. मैं आपको पता होगा एक सब, सब, एक बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम बताओ क्या है दुनिया के सामने, कि जो ये भाई, अरे जो ये फॉसिल फ्यूल वाले जो व्हीकल होते हैं, ये आपको पता है पॉल्यूशन करते हैं। तो साइंटिफिक कम्युनिटी की भाई क्या इच्छा है कि फॉसिल फ्यूल वाले जो व्हीकल हैं इनको हटाया जा सके। तो भाई आपको पता ना ये ईवीज का आजकल जो, जो ज़माना चल रहा है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का, है ना। तो भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अलावा एक ऑप्शन हो ये भी तो है कि हाइड्रोजन को स्टोर किया जाए। किसको? हाइड्रोजन को। मतलब एक तरह से वो भाई जो, अरे भाई वो इंजन भी कौन सा रहेगा? आईसीई, अरे भाई इंटरनल कंबशन इंजन ही रहेगा वो, लेकिन उसमें डीजल या पेट्रोल की बजाय क्या इस्तेमाल होएगा? हाइड्रोजन, इजंट इट? क्योंकि भाई डीजल और पेट्रोल के कंबशन से क्या, क्या निकलता है? कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन उससे फिर क्या निकलेगा बताओ? एच टू ओ। जब एच टू का क्या होता है कंबशन, तो क्या निकलती है बोलो भाई? वाटर निकलता है, यानी कि उसके पाइप होएगा गाड़ी का, उससे क्या निकलेगा बताओ, उससे क्या निकलता है? आज ऐसी कार बनी हुई है हाइड्रोजन बेस्ड कार, वो ईवी नहीं है, उनमें बाकायदा वो इंटरनल कंबशन इंजन ही होता है, उसमें सिर्फ इस्तेमाल क्या करते हैं बताओ? हाइड्रोजन। उसमें से फिर निकलता क्या है? पानी, उसमें पानी की भाप निकलती है भाई। लेकिन इसमें दिक्कत यह है, एक तो वहां पर सेफ्टी कंसर्न भी, क्योंकि हाइड्रोजन क्या काफ़ी क्या होती है, एच टू क्या होती है, काफ़ी इन्फ्लामेबल होती है, इजंट it. दूसरा क्या होता है भाई, स्टोर करना, क्योंकि आपको पता है हाइड्रोजन का एक मोल एस टी पी बाईस पॉइंट चार लीटर भाई, लेकिन इसमें सिर्फ क्या होती है, दो ग्राम हाइड्रोजन। बात आपको पहले पड़ रही है, उसको कंप्रेस भी करेंगे भाई, लेकिन आपको पता है क्योंकि हाइड्रोजन काफ़ी हल्की होती है, तो इसको भाई एक खास एनर्जी के लिए इसको भाई बहुत, ये जगह बहुत घेरती है, इसकी एनर्जी डेंसिटी काफ़ी क्या होती है, कम होती है। किसकी? हाइड्रोजन की। अरे इसको, इसको स्टोर करना है भाई तो इसकी स्टोरेज की दिक्कत है, नहीं तो भाई इसका ये मानो इसकी जो गाड़ी है वो सबसे बेस्ट है। इसकी गाड़ी, गाड़ी हमें बहुत अच्छी नहीं है क्या ना, आपको भाई चार्जिंग करनी, जैसे भाई डीजल के पेट्रोल के क्या होते हैं, अरे पंप होते हैं, वैसे फिर किसके पंप, किसके पंप होंगे, होते हाइड्रोजन के। भाई यहाँ पर हाइड्रोजन भरवा लो उसके गाड़ी के अंदर, सिंपल, ठीक है। तो हमको पता भाई एनर्जी का इसका बहुत फायदा है। और भाई ये एनर्जी एप्लीकेशन तो H two O two fuel cell are widely used for energy applications in advance technologies like space and rockets. और आपको पता भाई जो H two O two fuel cell होता है उससे क्या बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी। अरे भाई जो एच टू ओ टू क्या होते हैं, उनसे क्या बनते हैं, उससे भी क्या बनाते हैं हम, इलेक्ट्रिक एनर्जी। और आपको पता है स्पेस के अंदर H two O two fuel cell का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है भाई, एक रिलायबल एनर्जी सोर्स के तौर पे, इजंट इट। इन फ्यूचर मेरे ख्याल से कई तो ये सोच रहे हैं भाई जो गाड़ियां हैं ना वो भी कैसे बनाई जाएं, एच टू, उसमें सिर्फ एक ही कंपोनेंट स्टोर करना, एक ही कंपोनेंट वहां पर स्टोर करना पड़ेगा एच टू, समझो बात। ओ टू कहाँ से भाई लेता रहेगा वो, एयर से। ये बात आपको पहले पड़ी भाई, एक भाई पॉसिबिलिटी भी है। लेकिन आपको पता है H two O two fuel cell तो भाई मेरे ख्याल से जो अपोलो थर्टीन था ना, अरे जो ये भाई ये क्या बोलते हैं, ये मिशन होते हैं स्पेस के, ठीक है, मून मिशन होते हैं भाई, उनमें भी इन इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। ओके, और बताओ, और यूरेनियम और प्लूटोनियम भाई तो आपको पता है जो इलेक्ट जो भाई क्या होती है, न्यूक्लियर एनर्जी होती है, वो तो आपके फॉसिल फ्यूल से नहीं आती, वो कहाँ से आती है? अरे भाई यूरेनियम और प्लूटोनियम ये किस तरह के फ्यूल हैं? ये ऑर्गेनिक फ्यूल हैं। प्लूटोनियम और यूरेनियम फॉसिल फ्यूल हैं कि इनऑर्गेनिक फ्यूल है? सॉरी क्या बोलते हैं, ऑर्गेनिक फ्यूल है कि इनऑर्गेनिक फ्यूल है? भाई ऑर्गेनिक का मतलब फॉसिल मतलब क्या है, ऑर्गेनिक फ्यूल। भाई ऑर्गेनिक फ्यूल तो है नहीं ये, क्या इनके अंदर ये का हाइड्रोकार्बन उसके डेरिवेटिव तो है नहीं भाई, तो क्या है inorganic compounds, sorry inorganic systems. क्या इनसे भाई हमको एनर्जी नहीं मिलती क्या? कितनी सारी एनर्जी, कितनी सारी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट दुनिया के अंदर भाई वो कौन पूरी कर रहे हैं? Nuclear power plants, isn't it. तो ध्यान रखो भाई इसका वहां भी मतलब एक तरह से आप ये मत, आप ये मत सोचियो कि दुनिया की सारी की सारी एनर्जी रिक्वायरमेंट कौन पूरा करता है, फॉसिल फ्यूल, कोल, ये सब कुछ ना। दुनिया की बहुत सारी एनर्जी रिक्वायरमेंट कौन पूरी करता है? बोलो भाई, इनऑर्गेनिक फ्यूल से पूरी करते हैं, इजंट it. तो उसका बहुत बेनिफिट है। और ये मैं आपको बताऊं भाई, न्यूक्लियर एनर्जी एनवायरमेंटल फ्रेंडली होती है, पता आपको इस चीज़ का? ये वैसे भाई ये क्या बोलते हैं ना जो ये भाई प्रोपेगेंडा है कि भाई क्या बोलते हैं ये इससे नुकसान होता है न्यूक्लियर, न्यूक्लियर वेस्ट, ये न्यूक्लियर एनर्जी कहीं ज़्यादा सेफ होती है और भाई क्या बोलते हैं इको फ्रेंडली होती है इसके मुकाबले, फॉसिल फ्यूल्स के मुकाबले, ठीक है। लेकिन भाई वहाँ पर क्योंकि नाम आते न्यूक्लियर इंसान भाई उसके सोचने समझने की शक्ति क्या हो जाती है, उसका लोप हो जाता है। फिर कहते हैं ना ना ना, वहाँ उनको लगता है रेडिएशन आई गई बस। ओके, खैर भाई ये लंबा टॉपिक हो जाएगा, इस पर बात नहीं करते फिलहाल। ओके, और बताओ भाई कौन सी एप्लीकेशंस हैं, बताओ Applications of Inorganic Materials in food industry. क्या क्या बताओ भाई, फूड इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल कहाँ होता है? सोडियम बेंजोएट क्या होता है भाई? फूड प्रिजर्वेटिव के तौर पे भाई बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है सॉफ्ट ड्रिंक में, बोलो भाई, और भाई एंड एसिडिक फूड्स, ओके ठीक है। अच्छा ये क्या है? एन एच फोर से अमोनियम क्लोराइड, ये क्या होता है भाई? Aroma chemical in food industry, ठीक है। डाया पोटेशियम फॉस्फेट, ये क्या? वाटर सोल्यूबल साल्ट भाई, ये तो कहाँ इस्तेमाल होता है? अरे DAP, fertiliser, food additive, buffering agent, और भाई बहुत सारे वो क्या बोलते हैं दूसरे Inorganic मटेरियल जो भाई केमिकल एडिटिव के तौर पे इस्तेमाल होते हैं फूड के अंदर भाई, सोडियम बेंजोएट है, ये वाह, ये आप भाई पढ़ लियो आराम से, ठीक है ना। अरे बोलो भाई, जैसे potassium bromate increase the volume of the wheat flour, bread and roll, यहाँ भी क्या होता है इसका इस्तेमाल होता है। एन ए सी एल है, नाइट्रेट है, बताओ भाई, नाइट्राइट साल्ट साल्ट्स हैं, सल्फाइट, सल्फर डाइऑक्साइड है, ये भी कहाँ इस्तेमाल होते हैं? फूड प्रिजर्वेटिव के तौर पे भाई, टू इंश्योर सेफ्टी, समझिए बात भाई। अरे बोलो भाई, और जो नुकसान हो सकता है माइक्रोबियल और भाई फिजिकल केमिकल और एंजाइमेटिक रिएक्शन की वजह से जो फूड का भाई डीके हो सकता है ना, उसको रोकने में क्या करते हैं ये हेल्पफुल होते हैं। बात आपको पहले पड़ी। तो भाई जो फूड इंडस्ट्री है वहाँ भी क्या होता है, इसका काफ़ी फायदा होता है। Inorganic कंपाउंड्स वहाँ भी क्या भाई वाइडली इस्तेमाल किए जाते हैं। और ये तो मैं ये तो मैंने आपको आपको भी बताया ही नहीं कि जो ग्लास होता है ये भी तो क्या होता है ग्लास, अरे जो फूड स्टोरेज के लिए होते हैं ग्लास एक Inorganic कंपाउंड है कि ऑर्गेनिक कंपाउंड है? Inorganic सिस्टम होता होगा ग्लास। क्या उसका इस्तेमाल सदियों से फूड स्टोरेज के लिए इस्तेमाल होता क्या? बोलो भाई। या भाई जो चीनी मिट्टी के जो क्या बोलते हैं भाई वर्तमान होते हैं, वो सब क्या है Inorganic सिस्टम्स। तो स्टोरेज तो आप भाई सोच लो, स्टोरेज के लिए तो हम इसको, इसको कब से इस्तेमाल कर रहे हैं, इजंट it? ठीक है, ओके। अब बताओ नेक्स्ट क्या है, Environmental applications of inorganic materials. अब इनके फायदे क्या क्या हैं भाई एनवायरमेंट को? आजकल आपको पता है ना भाई, आजकल एक क्या बोलते हैं, आजकल नया फैशन यही है कि आप कितने एनवायरमेंटल क्या बोल आपका आपका एनवायरमेंट के लिए कितना कंसर्न है, इसी के बेसिस पे आप अच्छे इंसान हैं बुरे इंसान हैं, इसके बारे में दुनिया आपको डिसाइड करती है, पता होगा ना आपको भाई, ठीक है, ओके। तो अति भली ना कोई, ठीक है, ओके, तो इसमें भाई कोई बात नहीं, खैर छोड़ो। तो आप ये बताएं भाई, environmental application of inorganic materials, MMT नाम सुना कभी? मिथाइल मैंगनीज टेट्राकार्बोनाइल और आयरन पेंटाकार्बोनाइल, एमएमटी और FeCO5, कौन कौन भाई? एमएमटी और FeCO5, ये कैसे इस्तेमाल होते हैं? एंटी नॉकिंग एजेंट्स। क्या जो आपका फ्यूल होता है भाई, जो है जो भाई पेट्रोल है, डीजल है, उनके स्मूथ कंबशन के लिए क्या होते हैं, ये रिक्वायर्ड होते हैं। अगर इनको ना मिलाएं तो तो क्या होता है भाई, तो उसका कंबशन स्मूथ नहीं हो पाता और बहुत सारा फ्यूल अनबर्नट रह जाता है, जिससे धुआं होता है, पॉल्यूशन होता है। तो क्या ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं कि नहीं करते भाई? वेरी गुड, ठीक। और बताओ फिर बताओ क्या है, हाइड्रोजन बेस्ड कार्स, ये आ गया भाई, provide and provides and hydrogen based car cars provide an eco friendly environment. अरे भाई जो हाइड्रोजन बेस्ड कार होती हैं, ये पहले भी आया था, वहां पर था, लेकिन क्योंकि भाई दोनों में आएगा ये, वहां पर हाइड्रोजन क्या था, एक फ्यूल के तौर पे था और भाई एनर्जी एप्लीकेशन के तौर पे था, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन भाई वो जो कार है उसका ये फायदा भी तो है कि वो क्या नहीं करती, पॉल्यूशन नहीं करती भाई, इजंट it. उससे क्या निकलेगा, पानी। पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिलाई दो लगे उस जैसा। कभी आपने सॉन्ग सुना क्या? ये मुकेश ने गा रखा भाई, आपको पता ना हमारा जब भाई जब इंडिया के ऊपर जो सोवियत रूस का, सोवियत संघ का काफ़ी हमारे ऊपर भाई काफ़ी प्रभाव, काफ़ी प्रभाव था, उस वक्त हमारे जो हीरोज थे ना वो सोशलिस्ट आइडियोलॉजी को ही रिप्रेजेंट करते थे ना। उसमें एक था, एक थे मनोज कुमार, जो बहुत ही बेहतरीन एक्टर थे, जानते हो आप उनको? अरे जिनका वो गाना भी हुई है प्रीत जहाँ की रीत सदा, है ना, मतलब। और वहाँ पर भाई वो उस उनके अपोजिट होती सायरा बानो। सायरा बानो भाई बहुत स्मार्ट और भाई क्या बोलते हैं ना एलिगेंट लेडी थी, और उनकी आंखों को पता नहीं क्या कर दिया करते हो, ऐसे नहीं <laughs> पता होगा ना आपको भाई, ऐसे बिल्कुल उनके तीर से बना दिया करते बिल्कुल, ठीक है। लेकिन भाई बहुत क्या बोलते हैं गजब की भाई वो अभिनेत्री थी, ठीक है। अभी मेरे ख्याल से जिंदा है ना, ओके ठीक है भाई। तो आपको पता होना चाहिए भाई, तो गाना था ना पानी रे पानी तेरा रंग कैसा, जिसमें मिलाई दो लगे उस जैसा। तो भाई वैसी ही बात है कि इससे क्या निकलता है बताओ भाई, टॉक्सिक कंपाउंड्स की वजह क्या निकलेगा, इससे पानी निकलेगा भाई। और बताओ लिथियम आयन बैटरीज, अब मैं आपको बताऊं असली एप्लीकेशन। क्या आपके घर वाले आपका फ़ोन छीन ले तो ये बोले कि आप भाई हमेशा फ़ोन में लगे रहते हो, क्या बोले भाई, फ़ोन में लगे रहते हो, तो आप अपना फ़ोन दो भाई, तो अच्छा हो कि बुरा हो? अच्छा हो जाएगा ना, फिर आप भाई अच्छे से पढ़ लोगे। लेकिन आप मुझे बताओ भाई, जो ये फ़ोन है इसके अंदर बैटरी बताओ कौन सी इस्तेमाल होती है? लिथियम आयन, पता होगा ना आपको भाई, क्योंकि बाकी बैटरीज हैं वो इतना ज़्यादा एक तरह से मतलब ये फ़ोन पॉपुलर हुए हैं वो इसी वजह से हुए, उसमें एक वजह ये भी थी क्योंकि इनका बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा है। जो लिथियम आयन बैटरी होती हैं उनका जो मेटल हाइड्राइड बैटरीज उनके मुकाबले कहीं ज़्यादा क्या होती है वो एनर्जी डेंस, इनमें कहीं ज़्यादा एनर्जी आप स्टोर कर सकते हो भाई।
ठीक है। तो आपके जो फ़ोन है, ये जो लैपटॉप है ना भाई, इसमें भी क्या है, लिथियम आयन बैटरीज, पता होगा ना आपको। और जो आजकल जो गाड़ियाँ चल रही हैं उनमें भी क्या इस्तेमाल होती है, लिथियम आयन बैटरी। जो भाई टाटा की नेक्सन आ रखी है ना, उसमें भी क्या है, लिथियम आयन। तो आप देखो भाई, जो चीज़ आपके फ़ोन को और लिथियम आयन बैटरीज नहीं भाई, ये जो आप सोचो जो ये रील बना पा रहे हैं ना, ये, ये लंबे लंबे बाल करके सब, ये सब किसके, किसकी देन है ये है भाई, फ़ोन की, स्मार्टफोन की। और स्मार्टफोन में क्या है, लिथियम आयन बैटरी, ठीक है, ओके ओके, बात आपको पहले पड़ गई भैया। तो भाई लिथियम आयन बैटरी से आप देखो भाई इसका कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। लिथियम आयन बैटरीज भाई एसेंशियल कंपाउंड और कंपोनेंट्स किसके भाई, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के। और सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के नहीं, यहाँ पर भैया थोड़ा बहुत बल्कि कम लिखा हुआ है, जितने भी एनर्जी डेंस, जिनको भाई ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड है ना बैटरीज के जरिए, उनमें सब में क्या इस्तेमाल होती है, लिथियम आयन बैटरी। आपके लैपटॉप हैं, समझे बात भाई, इवन भाई क्या बोलते हैं जो ये, अरे जो ये क्या बोलते हैं कैमरा है ना, इस कैमरा में क्या इस्तेमाल होती है, लिथियम आयन बैटरी। ओके, तो आप देखो भाई फ़ोन है, लैपटॉप है, ठीक है, जो भाई क्या बोलते हैं भाई कैमराज हैं, उसके अलावा फिर आप ये देखो क्या वो आपके जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, जिनको ये कह रही, जो भाई गवर्नमेंट ये कह रही है कि हमको थर्टी तक हमने क्या करना है, सारे का सारा क्या करना हमने इलेक्ट्रिक करना है, ईवीज हमने करनी है भाई, ठीक है। वहाँ हर जगह क्या इस्तेमाल होती है बताओ, लिथियम आयन बैटरीज। तो आप सोच सकते हो भाई कुछ फ़ायदा है कि नहीं भाई इनका, है ना फ़ायदा आपको कि भाई लिथियम आयन बैटरीज भैया तो भाई एनवायरनमेंट को भाई क्या बोलते हैं इतनी फ्रेंडली नहीं होती भाई। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के नज़रिए से तो क्या होती है भाई, अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में क्या यूज़ नहीं करोगे लिथियम आयन बैटरीज, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, इंटरनल, इंटरनल कंबशन इंजन, जिससे क्या होगा ज़्यादा पॉल्यूशन, इजंट, इजंट इट। हालांकि मैं आपको बताऊं इसके ये भाई फिर भी ये डिबेटेबल इशू है कि लॉन्ग टर्म में कौन ज़्यादा क्या बोलते हैं फ़ायदा करेगा, क्योंकि ईवी को एक खा-, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं ना, जो क्योंकि लिथियम आयन बैटरीज को बनाने में पॉल्यूशन होता है, एनवायरनमेंट को नुकसान, एनवायरनमेंट को भाई नुकसान होता है लिथियम आयन बैटरीज के प्रोडक्शन के ड्यूरिंग। ओके, तो उसके बाद तो इसको एक पर्टिकुलर मेरे ख्याल से भाई एक या डेढ़ लाख किलोमीटर अगर दोनों गाड़ियां चल लेती है ना, एक कौन सी है डीजल, एक कौन सी है ईवी, तब उन दोनों का, तब ये उससे क्या होगी भाई बताओ, इससे कम क्या करेगी, पॉल्यूशन करेगी, क्योंकि जो डीजल व्हीकल होते हैं, पेट्रोल व्हीकल होते हैं, वो तो पॉल्यूशन करते हैं साथ के साथ, ईवी क्या करती है, वो पहले ही पॉल्यूशन कर चुकी होती है अरे लिथियम की प्रोडक्शन में, लेकिन फिर भी भाई लॉन्ग टर्म में वो क्या करता है, एनवायरनमेंट को बचाने में। तभी तो गवर्नमेंट क्या कर रही है भाई, इस क्या, क्या बनाओ, ईवीज, समझे बात। और मैं आपको बताऊँ इन फ्यूचर भाई आगे जो सोडियम बैटरीज उनकी डेंसिटी कम होती है, उनको इस्तेमाल करेंगे। नहीं, नहीं, जो लिथियम आयन बैटरी होती है वैसे ही क्या होती है, सोडियम आयन बैटरीज। और उसके अलावा फिर भाई फ्यूचर में जो सॉलिड स्टेट बैटरीज होती हैं उनका इस्तेमाल होएगा। हमने कोई ना कोई तो हमको भाई, क्योंकि लिथियम क्या है, एक रेयर मेटल, रेयर अर्थ सिर्फ लैंथेनाइड और एक्टिनाइड से ना होते हैं, जो भी कम अमाउंट में हो उसे क्या बोल देते हैं, रेयर अर्थ। ओके, और बताओ भाई। अच्छा, इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस। अच्छा आप ये बताओ, जो ये एलईडी लगी हुई है यहाँ पर, ये अच्छी है, ये कम लाइट कंज्यूम करती है कि टंगस्टन बल्ब, और लाइट और भाई रोशनी देती है ये उतनी ही, उससे बल्कि ज़्यादा। तो अगर ये भाई इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम करेगी तो जो एलईडीज होती हैं, ये जो ये एलईडीज हैं इनमें भी क्या इस्तेमाल होते हैं, इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस। यूजुअली इनमें यूजुअली क्या इस्तेमाल होते हैं, इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस। फॉस्फोरस नहीं, phosphor, P H O S P H O R. Phosphor का मतलब होता है लाइट एमिटिंग मटेरियल, फॉस्फोरस एक एलिमेंट होता है, मैंने बोला फॉस्फोर, बात आपको पहले पड़ी भाई। तो जो इनऑर्गेनिक फॉस्फोरस वो कहाँ इस्तेमाल होते हैं, एलईडी एप्लीकेशंस के अंदर। और आप बताओ भाई, और क्या उससे ये जो एलईडीज हैं लाइट कम, कम कंज्यूम नहीं करती क्या? अगर एलईडीज लाइट कम कंज्यूम करेंगी, लाइट का मतलब यहाँ पर क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। अगर भाई एलईडीज कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेंगी तो बताओ क्या होगा? तो जो थर्मल पावर प्लांट है तो भाई इलेक्ट्रिसिटी आ कहाँ से रही है, पावर प्लांट से। तो पावर प्लांट में फ्यूल कम इस्तेमाल नहीं होगा क्या? फ्यूल कम इस्तेमाल होएगा तो पोल्यूशन क्या होएगा, कम होएगा। बात आपको पहले पड़ गई। तो यहाँ भी इसका इसका भाई फायदा है, ठीक है। और देखो आप और पढ़ो फिर क्या है, catalyst such as iron pentacarbonyl are used in water gas shift reaction, बोलो भाई, which converts harmful by product like CO into CO2। नहीं बात आपको पहले पड़ी भाई। आप ये बताओ जो वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन होती है उसमें आप ये बताओ भाई कि आप कार्बन को, बोलो भाई, आप रेड हॉट कार्बन को किसे, किससे आप रिएक्ट करवाते हो बताओ भाई, स्टीम से। बताओ क्या बनती है, कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस एच टू बनती है भाई, इसको बोलते हैं वाटर गैस रिएक्शन। तो एच टू तो हमको पता बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, अब हमने अभी पढ़ा था भाई फ्यूल सेल में भाई पता नहीं, अरे भाई H two O two fuel cell के अंदर भी क्या होता है, ये इस्तेमाल होता है ना, इजंट इट। या एच टू से भाई डायरेक्ट आप क्या यूज कर सकते हो, व्हीकल्स, उनको भी रन कर सकते हो, या एच टू को बर्न करके आप क्या बना सकते हो फिर, इलेक्ट्रिसिटी। बहुत फायदे हैं इसके भाई। H two extremely important एलिमेंट है कि नहीं भाई, मॉलिक्यूल है कि नहीं है बताओ, है ना। लेकिन ये बना तो लिया आपने पानी से, लेकिन ये क्या बन गया, कार्बन मोनोऑक्साइड। आपको पता है ये पॉइजनस होता है भाई। इस सीओ को क्या भाई, इस सीओ को अगर आप किसमें मिलाते हो पता है, एच टू ओ में, और कौन सा कैटालिस्ट आप इस्तेमाल कर लो बताओ, अपने आप नहीं होएगा ये, बताओ एफ ई सी ओ। ये पूरा मैकेनिज्म आपको पढ़ाएँ कब बताओ, ऑर्गेनोमेटालिक Chemistry के अंदर। तो पता क्या बनेगा इससे, इसकी प्रेजेंस में बताओ क्या बन जाएगा हमारे पास, ये C O two plus H two, इसको बोलते हैं आम के आम और गुठलियों के दाम। मतलब जहाँ पर हमें एक मोल कार्बन से एक मोल क्या मिलती थी, डाईहाइड्रोजन। बोलो भाई, जहाँ हमें एक मोल कार्बन से, भाई बोल दिया करो ये बात, ठीक है बात, जहाँ पर हमें एक मोल कार्बन से क्या मिलती थी, एक मोल डाईहाइड्रोजन, अब हमें क्या मिल रही है, तो देखो C plus H two O, C O plus H two, अब ये C O plus H two O इसकी प्रेजेंस में क्या बन जाएगा, C O two plus H two. तो जहाँ हमें एक मोल कार्बन से क्या मिलती थी, एक मोल डाईहाइड्रोजन, अब हमें उसी एक मोल कार्बन से क्या मिल रही है, एक एक्स्ट्रा मोल डाईहाइड्रोजन प्लस जो सीओ था, जो कि एक हार्मफुल भाई पॉइजनस कंपाउंड था, पॉइजनस क्या है ये प्रोडक्ट, ये किसमें कन्वर्ट हो गया, आपको हो गया भाई सी ओ टू तो बन गया, अरे भाई सी ओ टू मुझे पता है ये भी क्या है, ग्रीन हाउस गैस, लेकिन पॉइजनस तो नहीं है कम से कम, नहीं बात आपको पलपड़ी भाई, तो फायदा है ही नहीं भाई इसका। तो आप देखो भाई, क्या ये चीज एनवायरनमेंट को बचाती है कि नहीं, कि भाई नहीं बचाती। एच टू का प्रोडक्शन ऑलमोस्ट क्या कर देती है, डबल, और एक पॉइजनस कंपाउंड को कन्वर्ट कर देती है नॉन पॉइजनस सिस्टम के अंदर, तो फायदा नहीं इसका, बोलो वेरी गुड। तो ये क्या है, इसकी कुछ Environmental Application, भाई मैंने आपको ये बेसिक आइडिया दिया इसका, ओके। अब भैया पढ़ो क्वेश्चंस, ठीक है। अच्छा बताओ भाई, a commonly used food, food preservative is, आपने बताना भाई, ऑप्शन देखना नहीं है, ये गया दिख रहा है आप <laughs> ओके। हाँ बताओ भाई, बताओ कौन सा है, ए है, बी है, सी है कि डी है? सोडियम, अरे भाई हमने आपको ये अभी अभी तो पढ़ा है सोडियम बेंजोएट। बताओ सेकंड देखिए भाई, among the following choose the inorganic drug, ये बताओ ये सारे के सारे क्या हैं, ड्रग्स, ये सब दवाएँ हैं, तो ये बताओ इनमें से इनऑर्गेनिक दवाई कौन सी है? सिस्प्लेटिन, आई बोलो भाई, आइबुप्रोफेन, ठीक है, diclofenac sodium, morphine. Very good, कौन सा आंसर आ गया आपको भैया? तो भाई इस लेक्चर में इतना ही। अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्न हैं या सुझाव हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनके उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो भाई ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्ते।